सब्सक्राइब किजिए अभी से कराच को और बेल आइकल को भी प्रेस्ट को अब से कराच आज बात करेंगा हम ECIL के बारे में इसमें वेकंसी आई टी डिप्लोमा और बी-टेक के लिए तीनों के लिए वेकंसी है और यह कॉंट्रेट वेस्ट वेकंसी इसमें एक्जाम के इवन यह ECIL का भी त्यारी करना चाहते हैं तो आप मेरा कोचिंग जोएन कर सकते हैं जो की पटना में है पटना में दीघा एक जगह है जहां पे गौर्ण्मेंट आई टी आई है और इसमें आई टी लेवल का कोई भी जोब आता है उसका त्यारी करवाई जाती है अगर सरायर चार सो कमपणीएं चार सो मिरेसे किसी नहीं किसी कमपणी आती रहती है अब चाहते हैं ऑर आप आपका त्यारी अच्छा सोजाए और एक अच्छा जोब मिले तो मेरा कोचिंग जो अनची छोएन कर सकते हैं इज्वे जय इस वर इसक्रिन पर नंबर दीक रहा हुग तो चलिए शुरू करते हैं, सबसे पहले आपको Google में www.ecil.co.in डलना होगा, इसके बाद यह पेज खुलेगा, जो सामने आपको दिख रहा होगा, इस पेज पेज पर बहुत सारे option देखेंगा आपको, जहां पर यह carrier है, यहां पर जाने आपको, अबराई करेंगे, carrier होगे, ईस तरीके का link, इसमें आयंगे आप, इह रिकूर्मेंट मे यहां पर क्लिक करेंगे, तो यह फॉर्म खुल गया है, यहां पर आप दिख रही होगे, कि यहां दिख रहा है आपको, तो किApply करने के लिए, और फॉर्म को भरने के लिए शबरा इसमें सबसे पहले आपको देख रहा है डीटेस एडवर्टाइजमेंट इसको पढ़ सकते हैं अप्लाई करने के लिए आपको यहां किलिक कर रहा है अप्लाई फोर वेरियस पोस्ट और इसमें जो डेट दिखा रहा है 21 सितंबर से शुरूए जो की 19 सितंबर तक चलेगा तो को हम देखते हैं देखें लिखा है इल्ट्रोनिस कोपरेशन आफ इंडिया लिम्टेट मतलब इस यह जो कि हैदरवाद में है और यह एक भारसर का पीसू है तो इसमें जो पोस्ट दिखा रहा है तो पहला है जुनियर टेकनिकल ऑफिसर ऑन कांट्रेट नमबर पोस्ट इसमें जो मैक्सिममम एज लिमिट है इसमें सेलरी जो मिलेगा 17,490 है और नेच्ट जो फिल्ड ऑपरेशन के लिए है कॉंट्रेक्ट पर ही इसका भी और इसमें 106 पोस्ट है और इसमें जो आपर एज लिमिट है पचीस है इसमें जो सेलरी मिलेगा 15,912 रुपे मिलेंगे इसमें बीटेक्ट वाले भी अप्लाई करेंगे जिसमें इलक्टोनिस, मेकानिकल, इस्टूमेंट मेकानिक्स, लेक्टिकल, इलक्टोनिस, एंड कॉंप्यूटर साइंस के जो ब्रांची वाले अप्लाई कर सकते हैं इसके बाद हम पोस्ट नमबर 2 के बाद करेंगे तो डि पोस्ट्सटहें के मैं जिसका दो स Ear Okay है जिसमें अप्लाइक करेंगे एक्सरी किन अनको एड़ों मिलेगा और इसमें जो सेलेक्षण का मेथड है तो इसमें साफ लिखा हुआ है कि method of selection कि the selection process will be through a written test interview the written test interview will be held at हैदराबाद only और इसका जो test और interview होगा वो हैदराबाद में होगा इससे बाहर नहीं होगा इसलिए आप फॉर्म अपलाईकर्स में ध्यान रती है कि आपका interview और test हैदराबाद में होगा और इसका जो date और time है वो आपको email को बता दिये जाएगा ऐसा इसमें लिखा है और इसमें त्यारी करना चाहते है तो इजीवे जोइन कीजिए जो की एक best इंशूट है आइचे के लिए आपका हर टेक्निकल का और जगा भार सरा चार सो कंपनी में से किसी भी कंपनी के तैरी करेंगे उसके लिए वो बेश्ट रहेगा आप मेरे नोट्स से आप आराम से पड़से रेक बार क्लास करने बाद फिर दुबर आपको कहीं भी टेक्निकल करना नहीं पड़ेगा अप्लाई करेंसे करना इसके लिए सबसे पहले आपको गुगल में टाइप करना यह इसका जो लिंक है यह इस टाइप करेंगे यह डिरेक्ट में बताया हूँ इसे टाइप कर दीजिए और इसका लाश्ट दिखारा 29 सितंबर बहुत कम समय दिया गया है प्रोससर की जब अप्लाई करेंगे उसके बाद इस एसमें इसका अप्लीकेस अफॉटव करेंगे अप प्रिम्ट करने के बाद इसमें एक का फॉट्टो्स चिप्काना है और आपका आपर्टाइजमन्ट नममर faut is 결is 2876 और यह इस पतेब भी ना है पता है प्रिश्नाल मैं मेजर रिकूर्मेंट परशनल ग्रूप रिकूर्मेंट सेक्षन एलेक्ट्रोणिस कोपरेशन आफ इंडिया लिम्टेट पोस्ट हैदराबाद इसका पिन कोड है 500062 तिलंगाना इस्टेट दिख रहा है आपको और इसके बाद जो डीटेल्स अब लिस्टेट कंडिट है उनक आप इसको डाउनलोड करके वाल अच्छे सपोर्ट लेजेगा और सेलेक्षन विली बेशन रिटेन टेस्ट इंटर्व्यू और बोथ एज डिसाइडर वाई इसी आईल इन रिस्पोंस फ्रोंग दा कंडिट फोर देवाब पोस्ट और इसमें सिलेबस की बात कहीं पर नही किया गया है तो मान के चलिए कि आपका ट्रेड है ट्रेड से टेकनिकल कोशन्स ज्यादा रहेंगे और एज में छुट मिलेगा गवर्मेंट ऑफ हिंडिया गर्नसाइज इसमें एसी एस्ट के लिए पांच साल है और ओभी सी के लिए तीन साल है और जो हैंडिकेप है उनके 20 सितम बर इसमें पर ने का जो भर कर भेजने का डेट है ओफ-लाइन ओषर 8 अक्टूबर तक आपको भेजना होगा स्मा को लेकित तक है है अ हूं कि साम को 4 बता जाएगा और इसमें आ आप को अपलाई करना है और याद कर लिए यह है तो यहीं था अगर आप मेरा फेस्बूक ग्रूप जोइन नहीं किये हैं तो जोइन कर लिए वहां पर बहुत सारे अपडेट मैं देता रहाता हूं और वहां पर बहुत सारे बच्चे हैं जो 5000 कासपास वापस में डिसकस करते प्रोप्रॉब्लम को लेकर तो अगर आप भी जौन करना चाहते तो कि डिस्क्रिप्शन बोक्स में लिंग मिल जाका जहां साब डाउंलोड जौन कर सकते हैं डैरेक्ट और इस वेबसाइट का मैं लिंग निक जहां साब डारेक्ट अपलाई कर सकते हैं चली आज अडिये नहीं था थैंक्यू सूमच फिर मिलेंगे आप से नए वेकेंसरी साथ तब तक के लिए नमस्कार